प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको memory के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे what is computer memory, क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है। इन सभी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आपका memory के लेके जो भी डाउट है, मैं उम्मीद करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले कम्प्यूटर मेमोरी क्या होता है उसे जान लेते हैं। Computer memory is a storage device और place that is use to store information. Computer memory एक स्टोरेज डिवाइस होता है जिसे आप प्लेस भी कह सकते हैं, जिसका यूज़ हम इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए करते हैं। ठीक है, तो ये होता है कम्प्यूटर मेमोरी। और कम्प्यूटर मेमोरी का दो मेन काम होता है। सबसे पहला काम होता है इंफॉर्मेशन को स्टोर करना, इसीलिए हम इसे स्टोरेज डिवाइस कहते हैं। और सेकंड काम ये होता है कि हमें उस इंफॉर्मेशन की जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो memory हमें प्रोवाइड करा दे, इसीलिए इसे memory को कंप्यूटर का याददाश्त भी कहा जाता है, क्योंकि जिस तरह हमें कुछ याद रखनी होती है तो हम अपने ब्रेन का यूज़ करते हैं, उसी तरह कंप्यूटर को जो भी याद रखना होता है वो अपने memory का यूज़ करता है। memory में रखा हुआ इन्फॉर्मेशन कंप्यूटर को हमेशा याद रहता है और ज़रूरत पड़ने पे इस memory से हम इन्फॉर्मेशन को ले भी सकते हैं। तो ये हो गया हमारा memory. अब आप भी जानते हैं कि कंप्यूटर में एक से ज़्यादा memory होते हैं, तो यहाँ पे देखिए मैंने दो memory लिखे हैं। पहला होता है primary memory और सेकंड होता है हमारा secondary memory. तो primary memory हम किसे कहते हैं, secondary memory क्या होता है, चलिए उस चीज़ को हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी मैं आपको primary memory के बारे में बता रहा हूँ। It is also known as main memory. Primary memory को हम MainMemory भी कहते हैं। इसे MainMemory इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम अपने कंप्यूटर में जो भी काम करते हैं वो हम primary memory के थ्रू ही करते हैं। The memory unit that communicate directly with the CPU called primary memory. ऐसा memory यूनिट जो डायरेक्टली सीपीयू से कम्युनिकेट करता है उस memory को हम primary memory कहते हैं। और सीपीयू से डायरेक्ट कम्युनिकेट करने के चलते primary memory का जो स्पीड होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है और इसीलिए इसका कॉस्ट भी ज़्यादा होता है और इसका साइज कम होता है secondary memory के मुकाबले में। तो ये हो गया primary memory क्या होता है। तो अभी हम primary memory का टाइप डिस्कस कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो टाइप का होता है। पहला होता है RAM, जिसका मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और सेकंड होता है हमारा रोम, रीड ओनली मेमोरी। तो RAM रोम क्या है, इनमें क्या डिफरेंस है, इनके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आपने उन, उस वीडियो को नहीं देखा है प्लीज़ चैनल के ऊपर जाके देखिए। तो यहाँ पे अभी मैं RAM की बात कर रहा हूँ। RAM को हमने अगेन दो पार्ट में देखिए डिवाइड करा है। पहला होता है डी रैम मतलब डायनेमिक रैम, सेकंड होता है एस रैम मतलब स्टैटिक रैम। तो हम अपने कंप्यूटर में जो भी काम कर रहे होते हैं, जो भी टास्क हम परफॉर्म करा रहे होते हैं, वो हम रैम के थ्रू करा रहे होते हैं। रोम क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी। तो इसका भी थ्री टाइप होता है।
पहला होता है प्रोग्रामेबल रोम, सेकंड होता है इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम और लास्ट होता है हमारा इलेक्ट्रॉनिक इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम। तो ये थ्री टाइप्स होते हैं हमारे रोम के। तो अभी मैं आपको Secondary Memory के बारे में बता रहा हूँ कि हम Secondary Memory किसे कहते हैं। तो ये है हमारा Secondary Memory। तो ये क्या होता है? It is also known as AuxiliaryMemory. Secondary Memory को हम AuxiliaryMemory भी कहते हैं। The memory unit which is provide backup storage called secondary memory. ऐसा memory यूनिट जो हमें बैकअप स्टोरेज प्रोवाइड करता है उस memory यूनिट को हम Secondary Memory कहते हैं। इसे Secondary Memory इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम जो भी काम Primary Memory का यूज़ करके करते हैं उस काम को स्टोर करने के लिए, उस डेटा को स्टोर करने के लिए हमें तो स्पेस चाहिए, तो सिस्टम हमें Secondary Memory के रूप में वो स्टोरेज प्रोवाइड कराता है। तो ये बस हमारा बैकअप का काम करता है। तो इसके टाइप क्या होता है, टाइप देख के आप समझ जाएंगे। पहला होता है Pendrive. Pendrive आज के ज़माना का यूज़ होने वाला बहुत ही फेमस memory है Secondary Memory। इसे आप एक्सटर्नल Secondary Memory कह सकते हैं। इसे चलने के लिए कोई पावर नहीं चाहिए होता है। ये देखने में काफ़ी छोटा और सिंपल होता है, जिसे कैरी करना बहुत आसान होता है और इसका साइज दो जी बी से लेके एक सौ अट्ठाईस जी बी तक मैक्सिमम रेंज अभी तक होता है। तो ये बहुत यूजेबल है आज के टाइम पे Pendrive. सेकंड होता है हमारा hard disk drive. Hard disk drive हम अपने सिस्टम में सेकेंडरी बैकअप के लिए करते हैं। अगर आप कुछ काम किए हैं, कुछ डेटा सेव करना चाहते हैं, तब हम इसका यूज़ करते हैं और इसका साइज हमेशा एक टी बी होता है। तो इसमें आप बहुत इन्फॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं। Secondary Memory का साइज बहुत ज़्यादा होता है प्राइमरी के मुकाबले में। फिर होता है हमारा फ्लॉपी डिस्क ड्राइव, जिसे हम एफ डी डी कहते हैं। इसी तरह और बहुत सारे होते हैं जैसे सी डी, डी वी डी। तो ये हो गया हमारा Secondary Memory। तो यहाँ पे मैंने memory यूनिट का पूरा चार्ट बना के रखा है, आप देख सकते हैं। तो उसे मैं समराइज़ कर देता हूँ कि हमने क्या-क्या डिस्कस करा। Primary Memory, Secondary Memory दो टाइप होता है memory का। Primary Memory को अगेन टू टाइप में डिवाइड किया गया है। पहला होता है RAM, सेकंड होता है हमारा रोम। RAM में भी दो टाइप होते हैं और रोम में भी आप देख सकते हैं थ्री टाइप्स होते हैं। RAM रोम में क्या डिफरेंस है इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, उस वीडियो को आप प्लीज़ देख लीजिएगा तो आपको डाउट क्लियर हो जाएगा ये क्या होते हैं। सेकेंडरी में देखिए Pendrive, HardDisk, FDD, ये तीन memory जो कि Secondary Memory का मेन पार्ट होते हैं। इसके अलावा भी सीडी, डीवीडी होते हैं। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन memory के बारे में। I hope कि आपका जो भी डाउट था memory को लेके वो क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आया हो SUBSCRIBE कर दीजिए Channel को।